नमस्कार फ्रेंड्स, आप सभी का एक बार फिर से एजुकेशनल चैनल में स्वागत है। और आज की वीडियो में हम आपके साथ डिस्कस कर रहे हैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के ऊपर, जो है आपका UGC यानी कि UNIVERSITY GRANTS COMMISSION, जो कि आपके UGC नेट पेपर वन के जो सिलेबस है हायर एजुकेशन सिस्टम यूनिट टेन, उसके लिए आज का वीडियो का टॉपिक बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेगा। और साथ ही टीचिंग से जुड़े हुए जितने भी आपके अदर एग्जाम होते हैं, कॉम्पिटिटिव एग्जाम होते हैं, उसके लिए भी आज का वीडियो का टॉपिक बहुत ही महत्वपूर्ण रहेगा। तो सबसे पहले हम बताएंगे कि विश्वविद्यालय अनुदान आयोग का सबसे प्रमुख काम कौन-कौन सा है। तो याद रखिएगा, सबसे प्रमुख, प्रमुख काम इसका है कि विश्वविद्यालयों को मान्यता देना। सेकंड, इसका सबसे प्रमुख काम में आता है कि विश्वविद्यालयों को वित्त यानी कि फंड यानी कि पैसे मुहैया कराना। थर्ड, इसका इंपॉर्टेंट काम अगर देखा जाए तो वह विश्वविद्यालयों के गुणवत्ता में वृद्धि करना इसके काम के अंतर्गत आता है। और अगला सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट देखा जाए, महत्वपूर्ण काम के अंतर्गत, अंतर्गत जो आता है वह है कि भारतीय विश्वविद्यालयों के लिए मानक तय करना, चाहे वह शिक्षा के लिए हो, चाहे शिक्षक के, अ, नियुक्ति के लिए हो, ठीक है, तो मानक तय करना इसका इंपॉर्टेंट रोल है, वर्क है। और फिर शोध के लिए जो रिसर्च है उसके लिए फंड मुहैया कराना, वित्त मुहैया कराना तथा जो रिसर्च स्कॉलर्स हैं उनके लिए समय पे फेलोशिप मुहैया कराने का काम इन्हीं के अंतर्गत आता है। अगले महत्वपूर्ण काम को देखा जाए तो सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट को समय-समय पे सलाह देता देना UGC के काम के अंतर्गत आता है, ताकि विश्वविद्यालयों का और भी बेहतर तरीके से डेवलपमेंट किया जा सके। आगे महत्वपूर्ण वर्क के अंतर्गत आता है कि नए स्टैंडर्ड यानी कि मानक तय करना और साथ में उसे प्राप्त करने के लिए विश्वविद्यालयों को सहयोग देना आपके UGC के अंतर्गत आता है। तो ये सबसे प्र-, प्रमुख काम था। अब चलते हैं हिस्ट्री के ऊपर कि UGC का स्थापना कैसे हुआ। तो देखिए, UGC की स्थापना की बात की जाए तो 1947 के पहले इसका स्थापना देखा जाए अस्तित्व में आना शुरू हो गया था और 1947 के पहले ये आपके अलीगढ़ और आपके बनारस और सेंट्रल यूनिवर्सिटी आपका दिल्ली जो केंद्रीय विश्वविद्यालय हैं, इनके देखरेख के लिए, कामकाज के देखरेख के लिए इसकी स्थापना कर दी गई थी, ठीक है। लेकिन फिर क्या होता है, आपके स्वतंत्र भारत का पहला एजुकेशन, हायर एजुकेशन, अ, से जुड़ा हुआ आपके कमीशन आता है जिसका नाम होता है UNIVERSITY एजुकेशन कमीशन। ये नाम होता है आपका 90 आपका 48 और आपका 49 में ये कमीशन का गठन होता है। और इसके जो अध्यक्ष होते हैं वो होते हैं आपके डॉक्टर एस राधाकृष्णन। और इन्हीं कमीशन के सिफारिशों के आधार पे UGC को क्या किया गया, लीगल बनाने का काम किया गया। और 28 दिसंबर 1953 को यह बेहतर तरीके से, अ, अस्तित्व में आ गया। लेकिन इसको लीगल करने का जो काम हुआ वो हुआ आपके पार्लियामेंट के एक्ट के द्वारा, ठीक है, 1956 में। तो पार्लियामेंट का जो अधिनियम था उसके द्वारा 1956 में ये लीगल तौर पे स्थापित हो गया और फिर ये अपना सही से काम करना प्रारंभ कर दिया।
और इसके मुख्यालय का स्थान देखा जाए तो इसका मुख्यालय आपके नई दिल्ली में है। याद रखिएगा, UNIVERSITY GRANTS COMMISSION का मुख्यालय नई दिल्ली में है। अब बात करते हैं आपके कि UGC की स्थापना जो थी, ये आपको पता चल गया कि भारत के पहला जो, अ, यूनिवर्सिटी एजुकेशन कमीशन यानी, अ, एजुकेशन के लिए जो कमीशन बनाया गया था उसके सलाह पे हुआ था। और फिर आगे देखिए कि UGC उच्च शिक्षा मानकों के समन्वय, निर्धारण और विनियमन के लिए जिम्मेदार वैधानिक यानी कि आपका लीगल आपकी बॉडी है और यह भारत के विश्वविद्यालयों को मान्यता प्रदान करता है और विश्वविद्यालयों और कॉलेजों को धन मुहैया कराने का काम करता है आपका यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन। अब बात किया जाए कि UGC का ऑब्जेक्टिव क्या है, तो देखिए उद्देश्य और हम फंक्शंस के ऊपर एक साथ डिस्कस कर लेंगे पॉइंट वाइज, ठीक है। इसका उद्देश्य और फंक्शन देखा जाए आपस में रिलेटिव होता है, तो आपको यहाँ पे पॉइंट वाइज हम समझा देंगे, बता देंगे इसके उद्देश्य कौन है और क्या-क्या इसके काम है। तो सबसे पहले इसके काम के ऊपर बात करते हैं या ऑब्जेक्टिव के ऊपर बात करते हैं। तो ये है आपका to coordinate, determined and maintain the standard of university education, यानी कि विश्वविद्यालयों की शिक्षा के मानकों का समन्वय, निर्धारण और रखरखाव करने का काम या उद्देश्य आपके UGC का है। और सेकंड देखिए, to ensure the quality of university education, यानी कि आपके, अ, विश्वविद्यालयों की शिक्षा की गुणवत्ता सुनिश्चित करने के लिए देखा जाए तो इसी को जिम्मेदारी दी गई है, इनका देखा जाए उद्देश्य के अंतर्गत आता है। फिर अगला इंपॉर्टेंट उद्देश्य कहा जाए इसका है आपका advising central and state government on the measure for the improvement of university education, यानी कि विश्वविद्यालय, अ, शिक्षा के सुधार के उपायों पर केंद्र और राज्य सरकार को सलाह देना इसका उद्देश्य में आता है, काम में आता है। अगला इसका इंपॉर्टेंट पॉइंट देखिए कि प्रमोट एंड आपका कोऑर्डिनेट यूनिवर्सिटी एजुकेशन, यानी कि विश्वविद्यालयों शिक्षा को बढ़ावा देना और समन्वय करना इसके महत्वपूर्ण आपके उद्देश्यों के अंतर्गत आ जाता है। अगला पॉइंट देखिए, इंस्टीट्यूट फेलोशिप एंड स्कॉलरशिप, यानी कि आपके संस्था, अ, फेलोशिप, संस्थान को फेलोशिप और छात्रवृत्ति के, अ, देखा जाए काम का कहा जाए या उद्देश्य का आधार पे इनका वर्क चलता है। फिर देखिए अगला जो पॉइंट है, to foster national, regional and international linkage and collaboration in the field of the teaching and learning, यानी कि आपका देखा जाए शिक्षण और सीखने के फील्ड में यानी कि एरिया में या क्षेत्र में राष्ट्रीय, क्षेत्रीय और अंतर्राष्ट्रीय संबंधों और संबंधों और सहयोग को बढ़ावा देना आपके इसके उद्देश्यों के अंतर्गत आ जाता है। सेवन पॉइंट पे देखा जाए कहा गया है कि to help the universities in staff development and, uh, student mobility ETC, ठीक है। तो यहाँ पे कहा जा रहा है कि स्टाफ हो गया, चाहे कर्मचारी विकास हो गया, ठीक है, छात्र गतिशीलता आदि में विश्वविद्यालय की मदद करना इसके उद्देश्यों में आ जाता है। अगला पॉइंट देखिए, to help to university, sorry अगली पॉइंट यहाँ पे है determine determine and maintain standard of teaching, यानी कि आपके शिक्षण जो हैं के मानकों का निर्धारण और रखरखाव करने करने का काम इनका होता है। फिर monitor academic functions of universities, यानी कि विश्वविद्यालयों के शैक्षणिक कार्यों का देखा जाए तो निगरानी करते रहना इनके कामों में आता है। फिर देखिए determined and maintain standard of teaching, examination, research जो है यहाँ पे आपका हो गया, यानी कि विश्वविद्यालयों में शिक्षण, परीक्षा और अनुसंधान के मानकों का निर्धारण और रखरखाव करना इनके काम में आ जाता है। फिर आपका support and coordinate research programme of university, तो आपके विश्वविद्यालयों के के अनुसंधान जो कार्य हैं का समर्थन और समन्वय करना इनके मुख्य कामों के अंतर्गत आ जाता है। अब देखिए आपका है make rules and regulation for the appointment and service of teachers and other staff in the university and colleges. तो यहाँ पे आपका आ जाता है कि जो आपके विश्वविद्यालय हैं, ठीक है, आपके महाविद्यालय हैं, उनके शिक्षकों एवं कर्मचारियों की नियुक्ति एवं सेवा के लिए नियम और विनियम बनाना इनके कामों के अंतर्गत आ जाता है, ठीक है। तो ये सब इसके इम्पोर्टेंट वर्क होते हैं। और साथ ही साथ अगर इससे जुड़ा हुआ कोई भी आपको कहीं पे कंफ्यूजन हो तो आप कमेंट कर सकते हैं, देर ना लगाइए। और इससे जुड़ा हुआ जितना भी हमें लगता है महत्वपूर्ण पॉइंट था आपको हमने डिलीवर कर दिया है। और जब तक कि अब अगला वीडियो नहीं लाते हैं तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग और आपका दिन बहुत बहुत शुभ हो।